मैं घर घर जाकर लोगों से मिली, लोगों की समस्याएँ सुनी मैंने। लोग बहुत परेशान हैं कूड़े को लेकर। जगह जगह कूड़े के मलबे, नालियों में पानी इकट्ठा हो रखा है और जगह जगह मच्छर है और कोई कर्मचारी वहाँ के कोई सुचारू रूप से व्यवस्था नहीं हुई हुई, ना कोई काम कर रहा है। तो लोगों ने हमें बताया कि हम जो भी कंप्लेंट लेकर जाते हैं mcd में, हमारी कोई सुनवाई नहीं होती।
इन ट्रेनों में हमने यात्राओं में एक एक ट्रेन में हमारे यहाँ इस वार्ड से सौ सौ आदमी गए हैं, जो कि वापस आने के बाद हमारे को धन्यवाद करने आते हैं, खुशी खुशी ये कहते हैं कि हमारे को जब दोबारा भेजने का मौका आए तो हमारे को भेजिए।
नमस्कार, janmat ki pukar में आपका स्वागत है। रानीबाग वार्ड में आम आदमी पार्टी की सक्रिय व समर्पित कार्यकर्ता है रीता रविंदर गोगिया।
दिल्ली नगर निगम चुनाव की घोषणा होने से पूर्व ही सभी पार्टी के चुनाव लड़ने के इच्छुक कार्यकर्ता अपनी दावेदारी पेश करने में जुट गए हैं। पार्टियों के दफ्तर में बायोडेटा पहुँचने का सिलसिला शुरू हो चुका है, जिसमें टिकट के दावेदार अपनी उपलब्धियाँ गिनाते दिख रहे हैं। इस क्रम में कुछ एक कार्यकर्ताओं के दावे सही भी हैं। इन्हीं में से एक है आम आदमी पार्टी कार्यकर्ता रीता रविंदर गोगिया। वार्ड नंबर साठ की आम आदमी पार्टी कार्यकर्ता रीता रविंदर गोगिया पिछले कई वर्षों से लगातार रानीबाग वार्ड की आम जनता की सेवा कर रही है। वे कार्यालय खोलकर अपने पति आप नेता रविंदर गोगिया के साथ मिलकर क्षेत्र के जरूरतमंद लोगों की सेवा व सहायता करती रही है। बकौल रीता रविंदर गोगिया, वे आम आदमी पार्टी की एक सिपाही है और पार्टी हित में कार्य करने के लिए हमेशा तैयार रहती हैं। उन्होंने कहा कि वे रानीबाग वार्ड के लोगों को केजरीवाल सरकार की विभिन्न जनहितकारी योजनाओं का लाभ दिलाने से सरकार की योजनाओं को घर-घर पहुंचाने का कार्य करती रही हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं janmat ki pukar RK Jayswal के साथ। mcd चुनाव की सुगबुगाहट तेज हो गई है। आम आदमी पार्टी ने जनसंपर्क अभियान शुरू कर दिया है और यहाँ मौजूद है आम आदमी पार्टी की नेत्री रीता रविंदर गोगिया पिंकी जी, जो अभी डोर टू डोर जनसंपर्क अभियान करके यहाँ पे अपने कार्यालय दफ्तर में पहुँची हैं। कितना कितना रिस्पांस मिल रहा है?
हम काफ़ी लोगों से मिले, उन्होंने हमें मतलब ये बताया कि mcd में कार्य सुचारू रूप से नहीं हो रहा, सफाई की व्यवस्था ठीक नहीं है, जगह जगह गंदगी, जगह जगह मलबा पड़ा हुआ है, कोई उसको कर्मचारी देखता नहीं है, क्योंकि mcd में जब कर्मचारियों को तनख्वाह वेतन टाइम से नहीं उपलब्ध होगा तो वो सुचारू रूप से कार्य नहीं कर पाते और लोग बड़े परेशान हैं। उनके घरों के आगे मलबा पड़ा है और गंदगी पड़ी है, पानी रुका हुआ है, नालियाँ ब्लॉक हो रखी हैं और वो इस व्यवस्था के कारण बहुत परेशान हैं कि हमारा काम कोई नहीं देख रहा है mcd वाला। हमने हर लोगों से बात करी कि आपने कभी इस चीज़ की कंप्लेंट करी, तो वो कहते हैं हम बोलते हैं, हमारी बात सुनी नहीं जाती। तो अब हमें ये महसूस हो रहा है कि आम आदमी पार्टी जो हमारे केजरीवाल सरकार जी ने बनाई है, वो जो करने जा रहे हैं वो मोहल्ला क्लिनिक हो गया, जैसे एजुकेशन के मामले में देख लो, और क्या कहते हैं बिजली की व्यवस्था देख लो, और घर ये महिलाओं हमारी बहनों को जो निःशुल्क सेवा मिली हुई है बस बस व्यवस्था में, उनको काफ़ी राहत मिली है। अब केजरीवाल जी ने जो एक और निर्णय लिया है कि मोहल्ला क्लिनिक में महिलाओं के लिए केवल सुचारू रूप से मोहल्ला क्लिनिक बनाया जाएगा, जिनमें उनके टेस्ट फ्री होंगे, दवाइयाँ निःशुल्क मिलेंगी और उनको सारी व्यवस्था दी जाएगी, जो कि गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में उनको ये चीज़ नहीं मिल पाती। और ज़्यादा ये स्कूलों का देख लो, स्कूलों में भी जो प्राइवेट स्कूलों में व्यवस्था है वैसे ही गवर्नमेंट स्कूलों में हो गए हैं। अब स्कूल पहले से भी बहुत बेहतर कर दिए उन्होंने और बेहतरीन पढ़ाई शिक्षा सारा माध्यम उनका बढ़िया बन गया है और काफ़ी लोगों को राहत है उससे।
आइए आइए हम बात करते हैं सुप्रसिद्ध समाज सेवी और आम आदमी पार्टी के नेता रविंदर गोगिया पिंकी जी से। पिंकी जी, इस MCD चुनाव को लेकर आप लोग कितना उत्साहित हैं?
ये जितना हम उत्साहित हैं उतना ही उत्साहित हैं जितनी MCD के अंदर कमियां हैं, क्योंकि जितनी हमारे को कमियां नजर आई हैं उतना उत्साहित हैं, क्योंकि हमारे अंदर जोश इस प्रकार का है कि जितनी कमियां हमारे के अंदर है उसको हमने दूर करने में तत्पर है।
मंत्री सत्येंद्र जैन इस चुनाव में नहीं रहेंगे क्योंकि वो तिहाड़ जेल में है, उनकी अनुपस्थिति में चुनाव होगा। कैसी तैयारियां हैं आप लोगों की?
देखिए, जैन साहब के पद चिन्हों पर चलते हुए जैन साहब ने सबको, सारे कर्ताओं को, कार्यकर्ताओं को अच्छे बलिपूर्वक समझा रखा है कि किस प्रकार से कार्य करना है। और ये तो जायसवाल जी आप मेरे से ज़्यादा अच्छी तरह से जानते हो कि इस टाइम MCD की पोजीशन क्या है। MCD के अंदर सफाई किसी प्रकार से ठीक नहीं है, ठीक है ना। नाले को हालात देख रहे हो, भ्रष्टाचार देख रहे हो, लोग जाते हैं MCD के दफ्तर के अंदर, कोई प्रकार ठीक प्रकार से होता ही नहीं है। जिस प्रकार से हम लोगों से सवेरे से शाम तक अभी हम मिल के आए हैं, लोग किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं आम पार्टी को जिताने के लिए।
रीता जी, आपकी पढ़ाई लिखाई कहाँ तक हुई है? ऐसे
हमारी पढ़ाई अंडर ग्रेजुएट हूँ मैं, और मैंने स्कूलिंग गवर्नमेंट स्कूल से करी है, और जो मेरा कॉलेज है वो कमला नेहरू कॉलेज से है, और उसके बाद मैं हाउसवाइफ बन गई और अब मैं आम आदमी पार्टी में ज्वाइन किया है। मेरे को अच्छा समाज सेविका बनने का बहुत है और लगन से काम करने की इच्छा जागरूक हुई है। जैसे कि लोग परेशान हैं, मैं चाहती हूँ मैं उनके लिए कुछ कर पाऊँ।
केजरीवाल की नीतियों से कितनी प्रभावित हैं आप?
बहुत प्रभावित हूँ। जैसे जैसे उन्होंने घर में बिजली की व्यवस्था की है और क्या कहते हैं महिलाओं को निःशुल्क सेवा दी है, मोहल्ला क्लिनिक खोले हैं, स्कूल बहुत बेहतरीन कर दिए हैं, मतलब बहुत उन्होंने ऐसे कार्य किए हैं जिनसे हमें बड़ी राहत मिली है। और उन्हीं की इन सब नीतियों को देख कर ना हमारी भी अंदर से इच्छा जागती है कि हम भी अपने समाज के लिए, अपने जनता के लिए कुछ कर पाएँ।
ठीक है। पिंकी जी, आपने कार्यालय यहाँ पे खोल रहे, किस तरीके से यहाँ पे क्या क्या काम, क्या क्या समस्या लेकर लोग आते हैं यहाँ पर?
जायसवाल जी, ये बात मेरे को आपको बताने की जरूरत है। अब जब आप इतने लोग भेजते हो, क्या आपको लगता है कि आपको जो यहाँ पे कार्य कराने आते हैं सेटिस्फेक्शन नहीं होती उनको? अब देख लीजिए कि जब मेंबर बनाने की बात आई तो 1900 मेंबर मैंने अकेले ने बनाए। आपको पता है दिल्ली के अंदर नंबर वन हूँ मैं 1900 मेंबर बनाने में। बाकी जहाँ तक आपको पता है कि ऋषि जी बैठे हैं यहाँ पे Aadhaar card, PAN card, collection card, pension, हर प्रकार की विडो पेंशन, हर प्रकार की जो है क्या नाम है दूसरी प्रकार की पेंशन सारी दी जाती हैं। या कितनी ट्रेनों में हमने यात्राओं में एक एक ट्रेन में हमारे यहाँ इस वार्ड से सौ सौ आदमी गए हैं, जो कि वापस आने के बाद हमारे को धन्यवाद करने आते हैं, खुशी खुशी ये कहते हैं कि हमारे को जब दोबारा भेजने का मौका आए तो हमारे को भेजिए। और आप ऑफिस तो देखते हैं फिर से शाम तक यहाँ पे जमघट लगा रहता है और लोग आके, आपने video देखी होगी कि लोग video बनवाने के लिए भी तैयार होते हैं, कहते हैं कि हमारी video बनाइए ताकि हम, हम आपकी उसके ऑफिस का धन्यवाद कर सकें।
पिंकी जी, इस नगर निगम चुनाव बहुत ही महत्वपूर्ण चुनाव माना जा रहा है, क्या मुद्दे लेकर आप लोग लोगों के बीच में जाने वाले हैं?
मैंने आपको पहले भी बताया कि मुद्दे वही हैं जो mcd में कमियां हैं।
हाँ जी।
मुद्दे तो वही हैं ना कि जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार mcd को नहीं कर पा रही है, वो काम हमारे को सुचारू रूप से करना है। गंदगी देख लो, मेडिकल लाइन के देख लो, जो आप mcd के स्कूल देख लो, mcd के आप हॉस्पिटल देख लो, mcd के आप कोई भी ऐसा ऑफिस हो जहाँ पे भ्रष्टाचार ना होता हो, बगैर पैसे के काम ना हो तो हो जाता हो, कोई भी नहीं हो रहा है। इसलिए आप हमारे को ये पीडब्ल्यूडी और mcd का जो फर्क है ना, जो बाइफर्केशन है, जो बॉर्डर है, उसको खत्म करना है, ताकि पीडब्ल्यू ये नहीं पूछने के बाद में होएगा कि ये पीडब्ल्यूडी की सड़क है इसलिए नहीं हुई, ये mcd की सड़क है इसलिए नहीं हुई, क्योंकि दोनों में केजरीवाल सरकार आ जाएगी।
तो देख रहे हैं, हमारे साथ बात कर रहे थे रविंद्र गोगिया जी, ये उनकी वाइफ आम आदमी पार्टी की नेत्री हैं रीता गोगिया जी। मिलते हैं किसी और खबरों के साथ। नमस्कार। अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।